है चारों वाड़ा चमार है संग जो भद्राचार्य एक कहता है कि ये सब चमार हैं इनको क्या क्या दिया जाए?
हम तो ये
मर मरे मुलायम काशीराम अब हमें
हम तो ये कह रहे हैं ठीक है भाई, हम चमार हैं।
चमार हैं। हाँ ठीक है। इतना इतना ज्ञान कहाँ से आया फिर आप?
हम च हम राम हम हम राम हम राम को नहीं मानते, ठीक है, नहीं मानते।
हम्म हम्म।
अच्छा राम को ना मानने वाले को क्या कहते हो आप? कि चमार है, ठीक है, हम चमार हैं।
चमार।
वो कौन है? शैतान है, हाँ ठीक है, हम शैतान हैं। भाई हम नहीं मानते तो नहीं मानते और मानना क्यों है? भाई जिस व्यक्ति से हमारा कभी ना लेना देना रहा है, ना है, ना कभी होगा, तो उसको मान करके हम अपना समय क्यों व्यर्थ करें?
चमड़ी उधेड़ने जैसा ट्वीट चंद्रशेखर आज़ाद उनके खिलाफ कर देते हैं फिर वो कहते हैं कि हम दलितों के सबसे बड़ा हितैषी मैं हूँ।
ये लोग जो है दलितों के हितैषी नहीं हैं, ये सबसे बड़े दोगले लोग हैं, जो एक तरफ कहते हैं कि भाई जो है आप सब हिंदू हो, दलित कोई नहीं है, कोई जाति-वाति नहीं है, सब हिंदू हैं।
हम्म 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 हम्म
लेकिन जब कहीं भी किसी भी S C, S T, OBC के व्यक्ति के साथ में कहीं भी कोई आपदा होती है, कोई भी सारी चीज़ होती है, उस घटना में साफ-साफ अंकित किया जाता है कि फला दलित व्यक्ति के साथ ये हुआ। दलित नहीं है, कोई पंडित पुजारी जो है वो दलित बना हुआ नहीं है, तो इसका मतलब क्या है?
हम्म
क्योंकि उन्होंने वो अधिकार ही नहीं दिया किसी और को कि भाई जो other S C, S T, OBC समाज के लोग हैं वो भी मंदिर का पुजारी या मंदिर के पंडित या मक्खी मंदिर के जो है मुख्याधीश जो है वो बन सकते हैं। ये अधिकार ही नहीं दिया है।
हम्म।
वरना अगर वो बोलें कि भाई आप जो है अपना ज्ञान लेकर के यदि आप धर्मशास्त्र का ज्ञान ले लेते हैं या फिर भगवत गीता पढ़ लेते हैं या मंत्रोच्चारण करना सीख जाते हैं तो आप भी ब्राह्मण बन सकते हैं, तो क्यों नहीं बन सकते लोग?
वो कहते हैं कि जो राम को नहीं मानता चमार है चारों वाड़ा चमार है संग जो भद्राचार्य एक कहता है कि ये सब चमार हैं इनको क्या क्या दिया जाए?
हम तो ये
मर मरे मुलायम काशीराम अब हमें
हम तो ये कह रहे हैं ठीक है भाई, हम चमार हैं।
चमार हैं। हाँ ठीक है। इतना इतना ज्ञान कहाँ से आया फिर आप?
हम च हम राम हम हम राम हम राम को नहीं मानते, ठीक है, नहीं मानते।
हम्म हम्म।
अच्छा राम को ना मानने वाले को क्या कहते हो आप? कि चमार है, ठीक है, हम चमार हैं।
चमार।
वो कौन है? शैतान है, हाँ ठीक है, हम शैतान हैं। भाई हम नहीं मानते तो नहीं मानते और मानना क्यों है? भाई जिस व्यक्ति से हमारा कभी ना लेना देना रहा है, ना है, ना कभी होगा, तो उसको मान करके हम अपना समय क्यों व्यर्थ करें?
चमड़ी उधेड़ने जैसा ट्वीट चंद्रशेखर आज़ाद उनके खिलाफ कर देते हैं फिर वो कहते हैं कि हम दलितों के सबसे बड़ा हितैषी मैं हूँ।
ये लोग जो है दलितों के हितैषी नहीं हैं, ये सबसे बड़े दोगले लोग हैं, जो एक तरफ कहते हैं कि भाई जो है आप सब हिंदू हो, दलित कोई नहीं है, कोई जाति-वाति नहीं है, सब हिंदू हैं।
हम्म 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 हम्म।
लेकिन जब कहीं भी किसी भी S C, S T, OBC के व्यक्ति के साथ में कहीं भी कोई आपदा होती है, कोई भी सारी चीज़ होती है, उस घटना में साफ-साफ अंकित किया जाता है कि फला दलित व्यक्ति के साथ ये हुआ।
जी।
तो वहाँ कैसे दलित आ जाता है? वहाँ क्यों दलित वहाँ क्यों नहीं आता कि भाई फला हिंदू के साथ में ऐसा हुआ वैसा हुआ?
जी।
जब अब से पहले जब आपको याद होगा कि एक बलात्कार कांड हुआ था अ, नहीं हाथरस में तो हुआ था, उससे पहले एक और हुआ था, क्या नाम था उसका, निर्भया कांड।
हाथरस। हम्म। निर्भया कांड दिल्ली वाले।
निर्भया कांड जो हुआ था वो लड़की ब्राह्मण थी।
हम्म।
अब जब निर्भया कांड हुआ था, निर्भया कांड के दौरान पूरे देश भर में ये दिखाया गया, पूरे मीडिया चैनल में ये दिखाया गया कि भैया जो है ये हिंदू की लड़की के साथ में ऐसा ऐसा अत्याचार हुआ है और पूरे देश ने आवाज उठाई। उसमें S C S T OBC सब लोगों ने आवाज उठाई क्योंकि एक लड़की के साथ गलत हुआ है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
सबने अपना उसको माना कि हाँ भाई हमारी बहन है।
ठीक।
अब उस लड़की का नाम कुछ और था, पांडे था, क्योंकि गाइडलाइन ये है कि जो भी विक्टिम होता है आप उसका नाम और चेहरा नहीं दिखा सकते हैं, इसलिए उसका निर्भया करके वो किया गया।
हम्म। उसका नाम नहीं ले सक नाम नहीं ले सकते। ठीक है।
लेकिन जब हाथरस में मनीषा वाल्मीकि के साथ में कांड हुआ तो मनीषा वाल्मीकि ही नाम लिया गया, उसके फोटो वीडियोस भी दिखाए गए, उसकी लोकेशन दिखाई गई, उसको जो है जलाकर जो है जबरदस्ती जला दिया, आरोपी के पक्ष में पंचायत हुई।
उसका नाम उछाला गया वाल्मीकि पूरा गाँव का नाम। आरोपी के पक्ष में पंचायत हुई।
तो ये जब कानून यदि सब बराबर है तो फिर वो दिखता क्यों नहीं है? क्यों? क्योंकि जो इनका एजेंडा है वो ये है कि इनको धर्म के नाम पर सिर्फ इस्तेमाल करो, सत्ता हासिल करो और जो मन चाहे इनके साथ में करो।
अच्छा Rambhadracharya को अगर आपको ज्ञान सलाह देना चाहोगे, इतनी जातिवादी सोच है उनके अंदर, आँख है नहीं फिर भी इतना कर रहे हैं, क्या सलाह है आपकी?
देखो, Rambhadracharya के बारे में मैंने पहले भी दो तीन बार जो है वीडियो बनाया था, जो इस तरह की वो भाषा शैली का इस्तेमाल करते हैं या जिस तरह के वो करते हैं।
हम्म।
सबसे बड़ी चीज़ तो ये है, तुम इतने बड़े मंत्रों की शक्ति अपनी मानते हो, इतना बड़ा सब कुछ मानते हो, तो तुमने आंखें अपनी क्यों नहीं ठीक करी अपनी तंत्र मंत्र की शक्तियों से ये सारी चीज़।
कोई पाप किया जो उन्होंने आँख चली उनकी?
हाँ, फिर ये बताते हैं कि पूर्व जन्म के कर्म के आधार पर जो है आपके इस जन्म में होता है, तो भाई तुम बहुत बड़े कांड किए होंगे तुमने, जो तुम्हारी आंखें जो है इस बार इस जन्म में आपको नहीं मिली हैं।
हम्म।
तो ये लोगों के विषय सोचने का विषय है, लोगों के लिए सोचने का विषय है। Rambhadracharya को मैं क्या कहूँगा, और मेरे कहने से ना वो रुक जाएगा, उसकी रोजी रोटी चल रही है, वो अपना धर्म वो बना रहा है माहौल है, तो वो कैसे रुक जाएगा?
सही है सही बात है। ठीक ठीक।
ये सवाल लोगों के लिए है, लोगों को सोचना चाहिए कि क्या जो वो व्यक्ति बोल रहा है, क्या वो चीज़ एक सभ्य सामाजिक व्यक्ति के लिए आचरण वाली बात है या फिर दुराचरण वाली बात है।
हम्म। जी।
ये लोगों को सोचना चाहिए कि उनको किसका साथ देना है, किसका नहीं देना है, किसको मानना है, किसको नहीं मानना है, क्योंकि इंसान के पास में चौबीस घंटे हैं और उसी चौबीस घंटे में आपको अपने जीवन की बेहतरी के लिए कुछ करना है।
हम्म। जी।
अब उसको आप या तो किसी को मानने रहने में, किसी को पूजने पाजने में निकाल दो, या फिर अपने जीवन के लिए कुछ संघर्ष कर लो ताकि आप अपने जीवन में आगे बढ़ सको।
हम्म। जी जी। तो आज मेरे साथ Prashant Boddh जी थे। तमाम ये राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा हुआ, एक आपने खास बदलाव देखा होगा कि राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा से खासकर एससी समाज, एससी वर्ग, अम्बेडकरवाद की बात करने वाला वर्ग बिल्कुल दूर रहा है। ऐसा उन्होंने दर्शाया कि देश में कोई ऐसा बड़ा कार्यक्रम, कोई समारोह हुआ ही नहीं है, ना उन्होंने विरोध किया है, ना ही कोई, अ, उसकी अच्छाई की है। तो ये जो बदलाव देखने को मिला है समाज में, वो सब प्रशांत भाई जैसे लोगों की वजह से देखने को मिला है। और आज की इस वीडियो पे आपकी क्या राय है, कई महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बात दी। प्रशांत भाई बहुत बहुत धन्यवाद।